रायपुर पीसीसी चीफ दीपक बैज ने गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर जोरदार पलटवार किया। उन्होंने कहा कि भाजपा सत्ता पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। नेताओं को डराना, उनकी गिरफ्तारी करना, ये लोकतंत्र का आपातकाल है। भाजपा जिन्होंने आजादी के लिए उंगली तक नहीं कटाई, उन्हें लोकतंत्र के बारे में बोलने का कोई अधिकार नहीं है। महालक्ष्मी नारी न्याय गारंटी योजना को लेकर बैज ने कहा कि जनता के बीच जबरदस्त रिस्पांस है। ये योजना माता और बहनों को आकर्षित कर रही है। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी chhattisgarh की 11 सीटों में मजबूती के साथ लड़ेगी। प्रत्याशी जनता के बीच जाकर लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं।
मुझे लगता है लोकतंत्र के लिए बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी को ही अधिकार है। जिन्होंने कभी लोकतंत्र की आजादी के लिए एक उंगली तक नहीं कटवाई, वो लोकतंत्र की बात करते हैं, आपातकाल की बात करते हैं। भारतीय जनता पार्टी अपनी सत्ता का दुरुपयोग कर रही है। जिस तरह से झारखंड के मुख्यमंत्री को अरेस्ट करना, जिस तरह से दिल्ली के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करना और अन्य नेताओं को डराना धमकाना, विपक्षी दलों के खातों को फ्रीज करना, सील करना, नोटिस देना, कई दफ्तर को सील करना, ये वर्तमान में सबसे बड़ा लोकतंत्र का आपातकाल है, जो भारतीय जनता पार्टी सत्ता पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। हमारे प्रत्याशी और हमारे कार्यकर्ता लगातार बूथ स्तर तक हर घरों में इसको पहुंचा रहे हैं। इसका रिस्पांस जबरदस्त मिल रहा है और कहीं ना कहीं 12,000 के मुकाबले, भारतीय जनता पार्टी के 12,000 के मुकाबले हमारा 1 लाख देने की योजना भारी पड़ रही है और माता बहनों को आकर्षित कर रही है। इसका फायदा लोकसभा चुनाव में जबरदस्त मिलेगा। पूरे प्रदेश का दौरा चल रहा है और पूरे प्रदेश के लिए रणनीति भी बन रही है। जिस तरह से हम लोग दौरा कर रहे हैं और जिस तरह से रुझान आ रहा है, तो बिल्कुल इस लोकसभा चुनाव में chhattisgarh में कांग्रेस को जबरदस्त फायदा होगा और हम लोग पूरे 11 सीटों में मजबूती के साथ चुनाव लड़ रहे हैं और हमारे प्रत्याशी बराबर जनता के बीच में जनसंपर्क कर रहे हैं। इसका फायदा कांग्रेस पार्टी को मिलेगा। मुझे लगता है लोकतंत्र।